Hello everyone, this is Jyoti Singh, Assistant Professor Botany, MLV Government College Bhilwara. Marchantia के रिप्रोडक्शन में हमने पिछले वीडियो लेक्चर्स में स्टडी किया था वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन। आज उसी सीक्वेंस में हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन स्टडी करेंगे। मार्केंशिया में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस प्रकार होता है, जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हैं कि मार्केंशिया का थैलस शो किया गया है और नीचे लिखा हुआ है ए स्त्रीधानीधर और बी में है पुंधानीधर। तो स्त्रीधानीधर जिसको इंग्लिश में हम बोलते हैं आर्चिगोनियोफोर और बी पुंधानीधर जिसको बोलते हैं एंथ्रीडियोफोर। तो स्त्रीधानीधर पर स्त्रीधानी पाई जाती हैं और ये फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। पुंधानीधर में पुंधानी पाई जाती हैं और ये मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। मार्केंशिया का थैलस डायोशियस होता है, जैसे कि पहले भी मैंने वीडियो लेक्चर में स्टडी बताया था आप लोगों को। मार्केंशिया के थैलस में मेल फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स अलग-अलग थैलस पर पाए जाते हैं। एक लिंगाश्रयी पादप है और स्त्रीधानीधर पुंधानीधर ये विशिष्ट सवृंत संरचनाएं हैं। इनमें नीचे आप देख रहे हैं लंबा वृंत है, ऊपर फ्लैट डिस्क है या छतरीनुमा संरचना है। तो ये जो संरचना है इनके आधार पर आप मार्केंशिया के थैलस को एक्सटर्नली आइडेंटिफाई कर पाते हैं। अगर थैलस के ऊपर ये संरचनाएं लगी हैं तो आप ये कह सकते हैं कि ये मार्केंशिया का थैलस है। अब आप देख रहे हैं कि हम यहाँ पर आज जो स्टडी करेंगे वो है पुंधानीधर। पुंधानीधर और स्त्रीधानीधर में थोड़ा अंतर ये होता है कि पुंधानीधर और स्त्रीधानीधर की जो डिस्क की संरचना है उसमें डिफरेंस है। दोनों ही सवृंत हैं लेकिन डिस्क के आधार पर हम इन्हें विभेद कर पाते हैं। और जब हम इनकी आंतरिक संरचना स्टडी करते हैं, ये जो ऊपर डिस्क लगी हुई है इसका जब हम वीटीएस काटते हैं सेक्शन, तब हमें इसका डिटेल्ड स्ट्रक्चर पता चलता है। तो मार्केंशिया जो है सेक्स ऑर्गन्स इसमें स्पेशल स्टॉक्ड रिसेप्टिकल्स पर पाए जाते हैं जिन्हें हम गैमेटोफोर्स या युग्मक धर कहते हैं। और ये युग्मक धर मेल फीमेल अलग-अलग हैं, एंथ्रीडियोफोर एंड आर्चिगोनियोफोर। ये कहाँ से वृद्धि करते हैं? ये जो आपको मैंने बताया कि खांच के अंदर वृद्धि बिंदु स्थित होता है, थैलस में जो शीर्षस्थ खांच होती है, एपिकल नॉच होती है, वहाँ पर वृद्धि बिंदु स्थित होता है जो थैलस की कायिक वृद्धि करता है। पर जब थैलस पूरी तरह परिपक्व हो जाता है, मैच्योर हो जाता है, तो इसी वृद्धि बिंदु वाले क्षेत्र से यहीं से ही ये युग्मक धर ग्रो करते हैं।
अब इस युग्मक धर के बनने के बाद में थैलस की कायिक वृद्धि पूर्णतया रुक जाती है। After the formation of the gametophores the vegetative growth of the thallus ceases completely. और गैमीटोफोर्स क्या हैं? Gametophores are in fact the extension of the vegetative thallus हैं, यानी कि थैलस की ही अतिवृद्धि है ये। इसी प्रकार की संरचना इनमें पाई जाती है, जैसा कि आप इस चित्र में देख पा रहे हैं कि इसमें प्रकाश संश्लेषी क्षेत्र नजर आ रहे हैं, एयर चेम्बर नजर आ रहे हैं और ये थैलस की ही अतिवृद्धि है। और नीचे आपको बॉटम पे दिख रहा है कि यहाँ पर राइजॉइड्स लगे हुए हैं। तो थैलस में से ही उग रहे हैं, थैलस की ही अतिवृद्धि है और इसमें उसी प्रकार से air chambers, air pores, photosynthetic filaments और दोनों फोटोसिंथेटिक रीजन और स्टोरेज रीजन इस प्रकार से पाया जाता है। अब आप देखें कि कुछ स्पीशीज़ ऐसी होती हैं मार्केंशिया की जिनमें ये है कि एंथ्रीडिया आर्चिगोनिया एक ही थैलस पर भी पाए जाते हैं, उन्हें हम एंड्रोगाइनोफोर्स कहते हैं। पर हम बेसिकली यही अभी देखेंगे, यही स्टडी करेंगे कि एंथ्रीडियोफोर और आर्चिगोनियोफोर अलग-अलग पादप पर पाए जाते हैं। एक लिंगाश्रयी या डायोशियस या हेट्रोथैलिक प्लांट है ये। अब एंथ्रीडियोफोर क्या है? एंथ्रीडियोफोर एक सवृंत संरचना है, ठीक है। इसका जो स्टॉक है, जो वृंत है, वो एक से लेके तीन सेंटीमीटर तक लंबा हो सकता है और इसके जो ऊपर की डिस्क है उसमें एट लोब्स पाई जाती हैं। एट लोब्स या आठ पालियां पाई जाती हैं। मार्केंशिया की कुछ जातियां हैं जैसे कि मार्केंशिया जेमिनेटा, उसमें इन पालियों की संख्या चार है और एक कुछ और जातियां हैं जिसमें इसकी संख्या नौ तक पाई जाती है, पर सामान्यतः आठ पालियां पाई जाती हैं। हर पाली में क्या होता है, each lobe of the pelted disc has a growing point. Her lobe में ग्रोइंग पॉइंट होता है, एक वृद्धि बिंदु होता है और वो रिप्रेजेंट करता है एपेक्स ऑफ द ब्रांच. अब जब हम इसका इंटरनल स्ट्रक्चर देखते हैं तो इंटरनल स्ट्रक्चर जो है डिस्क का वो थैलस के जैसा ही है। उसमें भी जैसा कि आप ये शीर्ष पर देख पा रहे हैं इस प्रकार से, इसमें क्या नज़र आ रहे हैं आपको, फोटोसिंथेटिक चेम्बर्स नज़र आ रहे हैं जिसमें फोटोसिंथेटिक फिलामेंट्स हैं, ऊपर की ओर एयर पोर है। तो ये जो एयर चेम्बर्स नज़र आ रहे हैं जिनमें फोटोसिंथेटिक फिलामेंट है, फिर साथ ही साथ आपको एंथ्रीडियल चेम्बर्स भी नज़र आ रहे हैं, ठीक है। एक एयर चेम्बर, फिर एंथ्रीडियल चेम्बर, फिर एयर चेम्बर, फिर एंथ्रीडियल चेम्बर। तो यानी कि ये ऑल्टरनेट मैनर में अरेंज्ड है। एंथ्रीडियल चेम्बर के अंदर क्या पाया जा रहा है, एंथ्रीडिया, एंथ्रीडियम।
एक एंथ्रीडियल चेम्बर में एक ही एंथ्रीडिया लगा हुआ है और ये एंथ्रीडियल चेम्बर ऑल्टरनेट करते हैं एयर चेम्बर्स के साथ। हर एंथ्रीडियल चेम्बर बाहर की ओर एक छिद्र के द्वारा खुलता है, जिसको हम कह रहे हैं ओस्टियोल। ओस्टियोल इसका पोर है जिसके द्वारा एंथ्रीडियल चेम्बर बाहर की ओर खुल रहा है और एयर चेम्बर एयर पोर के द्वारा खुल रहा है, चित्र में आपको नजर आ रहा है। अब ये देखिए कि ये जो एंथ्रीडिया किस सीक्वेंस में लगे हैं, इनका जो सीक्वेंस है कि जो मैच्योर हैं, जो मैच्योर हैं वो सेंटर की ओर हैं और किनारों की ओर यंग वाले एंथ्रीडिया लगे हैं। तो इससे इसको सक्सेशन को हम कहते हैं एक्रोपेटल सक्सेशन, कि एंथ्रीडिया जो है एक्रोपेटल सक्सेशन में लगे हैं, oldest near the centre and youngest towards the apex of the lobe. और जो इसका व्रंथ है उसमें आप लॉन्गिट्यूडनल एक ग्रूव नजर आ रहा है जिसमें राइजॉइड्स और स्केल्स लगे होते हैं। तो ये डिस्क ऊपर से ये फ्लैट आप देख रहे हैं डिस्क जिसमें आठ पालियां हैं, जिसमें एयर चेम्बर और एंथ्रीडियल चेम्बर ऑल्टरनेट सीक्वेंस में लगे हैं। एयर चेम्बर एयर पोर के द्वारा बाहर खुल रहा है, एंथ्रीडियल चेम्बर ओस्टियोल के द्वारा बाहर खुल रहा है और हर एंथ्रीडियल चेम्बर में एक एंथ्रीडिया एक छोटे वृंत के द्वारा लगा हुआ है, जैसा कि आपको इस चित्र में नजर आ रहा है। स्टॉक है, फिर एंथ्रीडिया का आप ऊपर का पार्ट जो देखते हैं मेन बॉडी, उसमें आप बाहर की जो लेयर है उसको हम कहते हैं जैकेट। अब जैकेट ही मेन पार्ट है इसका, क्यों? क्योंकि सॉरी जैकेट मेन पार्ट इसलिए है कि इस जैकेट के आधार पर ही इनको क्रिप्टोगैम्स कहा गया। क्रिप्टस माने हिडन, गैमस मतलब वेडेड, ऐसे पादप जिसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स एक जैकेट के द्वारा कवर्ड हैं, एक बंधे कोशिकाओं के आवरण के द्वारा कवर्ड हैं, उनको जैकेटेड सेक्स ऑर्गन्स हैं, उनको हम क्रिप्टोगैम्स के अंतर्गत रखते हैं, जिसमें आते हैं आपके ब्रायोफाइट्स और pteridophytes. Bryophytes non vascular cryptogams हैं और टेरिडोफाइट्स वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स हैं, क्योंकि उसमें वैस्कुलर टिश्यूज प्रेजेंट हैं, जाइलम फ्लोएम पाए जाते हैं। तो ये जैकेट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। जैकेट के अंदर आपको दिख रहे हैं एंड्रोसाइट मदर सेल, ठीक है। अब एंड्रोसाइट मदर सेल जो हैं, ये एंड्रोसाइट मदर सेल्स बनाते हैं एंड्रोसाइट्स, और इन एंड्रोसाइट्स से फिर बनता है, आप ये चित्र में देख पा रहे हैं, एंड्रोसाइट से फिर बनते हैं पुमड़ू, जिसको हम बोलते हैं एंथेरोजॉइड। एंथेरोजॉइड, एंथेरोजॉइड में दो फ्लैजेला लगे हैं और एक ये कॉइल्ड संरचना होती है, और ये फ्लैजेला के द्वारा स्विम करते हुए एंथ्रीडिया सॉरी आर्चिगोनिया तक पहुँचते हैं। फ्लैजेला के द्वारा स्विम करते हुए ये स्त्रीधानी तक पहुँचते हैं। अब आप देखते हैं कि जब एंड्रोसाइट मदर सेल में एंड्रोसाइट्स पूरी तरह बन जाते हैं, तब ये पुंधानी परिपक्व होकर ऊपर आप ओपनिंग देख रहे हैं तो इसकी जो ओपनिंग है ओस्टियोल, उसके द्वारा जब ओस की बूंदें या बारिश की बूंदें अंदर एंटर करती हैं तो जैकेट की कोशिकाएँ जो हैं उनमें ओपनिंग बन जाती है और सारी के सारे ये जो एंड्रोसाइट्स हैं ये बाहर निकलते हैं। अब आप देखें कि ये जो सारी एंड्रोसाइट्स हैं, एंड्रोसाइट्स जो हैं बनाती हैं एंथेरोजॉइड या पुमड़ू। पुमड़ू मैंने आपको बोला है ये कि स्पाइरली कॉइल्ड या छड़ के आकार की एक न्यूक्लियस की एक केंद्र की संरचना है और जल में जब ये तैरते हैं तो एक कशाभिका आगे की ओर गति करती है और एक पीछे की ओर स्पंदन करती है। इस प्रकार से ये मूव करते हुए एंथेरोजॉइड तक, इस प्रकार से एंथेरोजॉइड मूव करते हुए स्त्रीधानी तक पहुँचते हैं। पुंधानी जब पूरी तरह मैच्योर हो जाती है, परिपक्व हो जाती है, तो जब जल की बूंदें, वर्षा या ओस की बूंदें इसकी डिस्क के ऊपर, इस एंथ्रीडियोफोर की डिस्क के उस सतह पर गिरती हैं, तो ये जल जो है, ये वाटर जो है, इन छिद्र द्वारा, जिसको हमने कहा ओस्टियोल, इसके द्वारा अंदर प्रवेश कर जाता है। और पुंधानी जैकेट की जो शीर्ष कोशिकाएँ हैं वो जल के संपर्क में आने से जिलेटिनीकृत हो जाती हैं और पुंधानी ओपन हो जाती है, इस स्थान पर फट जाती है। और पुमड़ूजन कोशिकाएँ, जिनको हमने कहा एंड्रोसाइट्स, ये कोशिका भित्ति में परिबद्ध होती हैं और जिसमें एक श्लेष्मा द्रव्य है उसके द्वारा घिरी हुई हैं। और पुमड़ुओं का ये पूरा समूह एक धुएँ के फॉर्म में इससे पुंधानी से बाहर निकलता है और जैसे ही ये पानी के संपर्क में आता है, इनमें फ्लैजेला विकसित हो जाते हैं और ये पानी में तैरते हुए गति करने लगते हैं और स्त्रीधानी धर तक पहुँच जाते हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम स्त्रीधानी धर या आर्चिगोनियोफोर को स्टडी करेंगे। थैंक्स.